आइए बच्चों, क्लास टीचिंग के इस क्रम में आज आप पढ़ेंगे होम साइंस कक्षा बारह का अध्याय तीन। इकाई दो के अंतर्गत अध्याय तीन में दिया गया है परिसंचरण तंत्र। इस अध्याय के अंतर्गत आप पढ़ेंगे रुधिर परिसंचरण तंत्र, धमनी व शिरा तंत्र, धमनी व शिरा में अंतर, रक्त वाहिनियाँ, रक्त परिसंचरण के प्रमाण। ये चार बिंदुओं का अध्ययन इस अध्याय के अंतर्गत करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, शरीर का एक महत्वपूर्ण तंत्र या संस्थान परिसंचरण तंत्र भी होता है। आपको जानकारी है कि पाचन तंत्र द्वारा ग्रहण किए गए आहार का पाचन एवं शोषण होता है तथा श्वसन तंत्र द्वारा शरीर के लिए आवश्यक ऑक्सीजन ग्रहण की जाती है। इसके उपरांत यह अनिवार्य हो जाता है। परिसंचरण तंत्र के दो भाग हैं। कौन कौन से दो भाग हैं? पहला भाग है रुधिर परिसंचरण तंत्र, दूसरा भाग है लसिका परिसंचरण तंत्र। रुधिर परिसंचरण तंत्र के द्वारा संपूर्ण शरीर में रुधिर का परिसंचरण होता है। परिसंचरण जानते हैं? परिमाने चारों तरफ़, यानी संपूर्ण में, संचरण माने फैलाना, पहुंचाना। तो जो पूरे शरीर में पहुंचाता है उसको कहते हैं परिसंचरण। रक्त पहुँचाया जाता है तो रक्त परिसंचरण, जिसके द्वारा लसिका पहुँचाया जाता है उसको कहेंगे लसिका परिसंचरण। अब आप पढ़ेंगे सबसे पहले रुधिर परिसंचरण तंत्र। पहली हेडिंग है रुधिर परिसंचरण तंत्र। इसके अंतर्गत रुधिर, हृदय, धमनी तथा शिराएँ आती हैं। हृदय धमनियों द्वारा रक्त को शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाता है और शिराओं द्वारा एकत्र करता रहता है। मतलब हृदय से निकल करके रक्त जिन नलिकाओं से होकर के शरीर के अंगों को जाता है, उन नलिकाओं को धमनियां कहते हैं। और शरीर के अंगों से जिन नलिकाओं के द्वारा रक्त वापस हृदय की ओर आता है, उन रक्त नलिकाओं को, उन रक्तवाहिनियों को शिराएँ कहा जाता है।
अब अगला अगला जो भाग होता है रुधिर परिसंचरण तंत्र का, जो सबसे महत्वपूर्ण होता है, जो कायिक होता है, यही मुख्य कार्य करता है इंजन की तरह से, इसको कहते हैं मानव हृदय। मानव में एक ही हृदय होता है, यद्यपि कुछ निम्न श्रेणी के जो जंतु होते हैं उनमें एक से अधिक हृदय पाए जाते हैं। मानव हृदय क्या है? ये हमारे शरीर का एक अत्यंत महत्वपूर्ण अंग है। अब तो बहुत से गाने भी आ गए हैं हृदय पर आधारित हैं, उनमें हृदय, हृदय का दूसरा नाम दिल है, हिंदी में इसको दिल भी कहते हैं, हृदय भी कहते हैं, अंग्रेजी में हार्ट कहते हैं। बहुत सी प्रोवर्ब्स माने कहावतें भी हैं हृदय पर, हार्ट पर। बहुत से गाने हैं जिनमें दिल शब्द का प्रयोग बार बार होता है। तो सुनते हैं आप लोग, लेकिन उसकी संरचना और उसकी क्रियाविधि के बारे में भी आपको ज्ञान होना चाहिए। ठीक है, ये शरीर में वक्ष के अंदर, वक्ष जानते हो, गर्दन के नीचे और पेट के ऊपर वाला जो भाग होता है, जहाँ पसलियाँ होती हैं, जो जिसको सीना कहते हैं, छत्ता या छाती, ये वक्ष भाग है। इसी वक्ष भाग में बीचों बीच से थोड़ा बाईं ओर अधर तल की ओर स्थित होता है। अधर तल मतलब सामने की ओर, पृष्ठ तल मतलब पीठ की ओर, पार्श्व तल मतलब अगल बगल। तो हृदय जो होता है वो अधर तल की ओर होता है, बीचों बीच में नहीं होता है, बीचों बीच से थोड़ा बाईं तरफ, लेफ्ट साइड में हटके। यह सदैव धड़कता रहता है। जब कोई मनुष्य जन्म लेता है शिशु के रूप में, उससे पहले वो अपनी माता के गर्भ में होता है, तो गर्भ में ही रहने के दौरान हृदय की धड़कन शुरू हो जाती है, पता नहीं चलता है कि कब शुरू हो गई, और ये फिर जीवन पर्यंत चलती रहती है। और हृदय की धड़कन जब बंद हो जाती है एक बार कुछ समय के लिए, फिर शायद दोबारा नहीं चल पाती है। इसलिए हृदय की धड़कन को बचा के रखिए कि ये चलती रहे, जितने लंबे समय तक ये चलती रहेगी उतनी लंबी आपकी आयु। पर मनुष्य स्वयं इसके लिए उत्तरदायी है कि वो अपने हृदय की धड़कनों को खुद मंदित करता है, खुद स्लो करता है धीरे धीरे, और उन पर ज़बरदस्ती करता है कि वो ज़्यादा दिन तक ना चलें। कैसे ज़बरदस्ती करता है? वो जानबूझ के नहीं करता है, अनजाने में करता है, लेकिन जब उसको समझाया जाता है तब फिर वो मानने को तैयार नहीं होता है।
अनेक प्रकार की नशीली औषधियों, ड्रग्स, अल्कोहल और अन्य खतरनाक वस्तुओं को भोजन के रूप में या पीने के रूप में वो प्रयोग करके अपने हृदय गति को नुकसान पहुंचाता रहता है। तो आप जानते हैं जितने नशेबाज होते हैं उनको चाहे जितना बताओ कि आपके लिए शरीर के लिए नुकसान है या आपके हृदय की गति को प्रभावित करेगा, लेकिन वो मानने को तैयार नहीं। ठीक है, तो आप अपने हृदय की गतियों को संभाल कर रखिए। हृदय गतियाँ आपकी जितने लंबे समय तक चलेंगी उतनी लंबी आपकी आयु है। हमारा हृदय जो होता है यह शिराओं द्वारा विभिन्न अंगों से रुधिर को एकत्र कर लेता है और जो एकत्र रक्त होता है, रुधिर होता है, आवश्यकता अनुसार धमनियों की सहायता से सभी अंगों तक पंप कर देता है। इसकी संरचना बहुत सरल है। हृदय की संरचना बहुत सरल है। ये विशेष प्रकार की मांसपेशियों से निर्मित होता है जिनको हृदय पेशियां अंग्रेजी में कार्डियक मसल्स कहा जाता है। ये पेशियां सदैव क्रियाशील रहती हैं, ये कभी थकती नहीं है। हृदय दोनों फेफड़ों के बीच में स्थित होता है। इसका अधिक भाग वक्ष के बाईं ओर तथा थोड़ा सा भाग उरोस्थि के दाईं ओर भी होता है। जो उरोस्थि जो आपके बीचों बीच वाली हड्डी है, इससे हल्का सा थोड़ा दाहिनी तरफ भी निकला होता है, बाकी इसका दो तिहाई भाग लेफ्ट साइड में ही होता है, बाईं तरफ होता है, थोड़ा सा दाहिनी तरफ भी होता है बस। तो इतनी दूर तक फैला होता है, कहने का मतलब ये। एक स्वस्थ व्यक्ति का हृदय लगभग तेरह सेंटीमीटर, थर्टीन सेंटीमीटर लंबा और नाइन सेंटीमीटर चौड़ा होता है। साधारणतया इसका आकार व्यक्ति की बंद मुट्ठी के समान होता है। इसका भार लगभग 300 ग्राम, रंग गहरा लाल या बैंगनी सा होता है। हृदय का भार शरीर का लगभग एक बटा दो सौ होता है, शरीर भार का। ये चारों ओर से दोहरी झिल्ली से बने हृदय आवरण से घिरा होता है और दोनों झिल्लियों के मध्य जो तरल भरा रहता है उसको पेरिकार्डियल फ्लूइड कहते हैं, पेरिकार्डियल तरल कहा जाता है। ये हृदय को बाहरी आघातों से बचाता है और हृदय को नम बनाए रखता है। हृदय सूखने नहीं पाता है, गीला बना रहता है। आइए यहाँ पर देखिए हृदय की संरचना। इस चित्र में आप देख सकते हैं, यहाँ आपको हृदय की संरचना दिखाई गई है।
ये चार वेश्म से निर्मित हृदय होता है। ये इसमें ऊपर की तरफ दो अलिंद हैं और नीचे की तरफ दो निलय हैं। ये लेफ्ट माने बायां अलिंद है, ये राइट माने दाहिना अलिंद है। ये बायां निलय है, ये दाहिना निलय है। इस तरह से दो अलिंद और दो निलय मीन्स चार चैम्बर से निर्मित होता है हृदय। इसमें सबसे पहले जो रक्त है वो अलिंद में आता है, अलिंद से फिर निलय में आता है और निलय से होकर के शरीर के अंगों की तरफ को चला जाता है। इस प्रकार से रक्त हृदय में आता है और हृदय से जाता है। तो हृदय में किस लिए आता है? हृदय में आता है तो हृदय से फिर वो फेफड़ों में भेज दिया जाता है, फेफड़ों से फिर शुद्ध होकर के आता है हृदय में और हृदय से फिर शुद्ध रक्त शरीर के अंगों में भेज दिया जाता है। इसीलिए बार बार रक्त हृदय में आता रहता है। इसके बाद अगली हेडिंग है दोहरा रक्त परिसंचरण। दोहरा रक्त परिसंचरण क्या है? देखिए, हमारे शरीर में अशुद्ध रक्त और शुद्ध रक्त दो तरह का रक्त पाया जाता है। जैसे हृदय से निकल करके जो शरीर अंगों की तरफ जा रहा है वो शुद्ध रक्त होता है, और अंगों से वापस लौट करके जो हृदय की तरफ आता है वो अशुद्ध रक्त होता है। शुद्ध और अशुद्ध ये ऑक्सीजन पर निर्भर करता है, इसमें किसी और तरह की अशुद्धि से यहाँ तात्पर्य नहीं है। शुद्ध का तात्पर्य है जिस रक्त के साथ ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में घुली हुई है वो शुद्ध रक्त है, और जिस रक्त के साथ ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा नहीं है बल्कि कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा उसमें ज़्यादा है तो वो अशुद्ध रक्त है। और दोनों तरह के रक्त का संचालन हृदय के द्वारा होता है। शरीर के अंगों से एकत्र किया गया अशुद्ध रक्त भी हृदय में आता है तो हृदय उसको फेफड़ों में भेज देता है, और फेफड़ों से शुद्ध होकर के जो रक्त आता है वो शुद्ध रक्त हो गया, वो भी हृदय में आता है और हृदय उसको अंगों में भेज देता है। तो आपने देखा कि हृदय दो तरह के रक्त का परिसंचरण करता है, शुद्ध रक्त का और अशुद्ध रक्त का। इसलिए कहा जाता है कि हृदय में दोहरा परिसंचरण होता है, एक शुद्ध रक्त का परिसंचरण होता है, दूसरा अशुद्ध रक्त का परिसंचरण होता है। इसी को रक्त का दोहरा परिसंचरण कहा जाता है।
इसके बाद में आपको बताया गया है हृदय स्पंदन की दर। विभिन्न आयु वर्ग में हृदय स्पंदन की दर क्या होती है, जो हृदय की धड़कन होती है वो प्रति मिनट कितनी होती है। एक वर्ष के बालक में 120 प्रति मिनट, दो वर्ष के बालक में 110 प्रति मिनट, तीन से छः वर्ष के बालक में 95 पंचानबे प्रति मिनट, सात से तेरह वर्ष के बालक में 80 से 90 स्पंदन प्रति मिनट, चौदह से इक्कीस वर्ष 21 इस व्यक्ति में 80 से पचासी प्रति मिनट, और जो वयस्क व्यक्ति होते हैं उनमें 70 से 80 स्पंदन प्रति मिनट होता है। स्पंदन मतलब धड़कन। प्रौढ़ावस्था में ये और कम हो जाता है, पैंसठ से पचहत्तर, और वृद्धावस्था में 60 से 70 धड़कन प्रति मिनट होती हैं। यदि इससे कम है और या इससे ज़्यादा है, दो चार पल्स ऊपर नीचे तो कोई बात नहीं, लेकिन ज़्यादा ऊपर नीचे है तो वह व्यक्ति हृदय की बीमारी से ग्रसित है, उसमें हृदय की बीमारी है ऐसा समझ लेना चाहिए। अच्छा, रुधिर दाब क्या है? ये भी तो हार्ट से संबंधित होता है। रुधिर दाब देखिए, जब हृदय रुधिर को दबाव के साथ पंप करता है तब रुधिर द्वारा धमनियों की भित्तियों पर दबाव पड़ता है, तो उस रक्त का जो दबाव भित्तियों पर पड़ता है उसी को रुधिर दाब कहा जाता है। जब हृदय फैलता है तब दाब नहीं पड़ता है, जब हृदय सिकुड़ता है और हृदय से रक्त झटके में निकल करके रक्त की वाहिनियों में जाता है तो रक्त की वाहिनियों में भीतर से दबाव पड़ता है, उसी दबाव को रक्त दाब कहते हैं। जब यह रक्त दाब बहुत ज़्यादा होता है तो बहुत ज़्यादा कब होता है? जब रक्त की वाहिनियों में भीतर की तरफ वसा का जमा हो जाता है तो रक्त की वाहिनियों का जो छिद्र है, जो होल है, उसमें कैविटी गैप जो होता है वो कम हो जाता है, छोटा हो जाता है, इसलिए उसमें रक्त का दबाव ज़्यादा पड़ने लगता है, तो उसको कहते हैं हाई ब्लड प्रेशर। और जैसे कभी-कभी ऐसा होता है कि रक्त की धमनियाँ किसी खनिज पदार्थ और विटामिन की लगातार कमी के कारण बिल्कुल ढीली सी हो जाती हैं, तो बहुत ढीली हो जाती है तो उनमें रक्त बहुत स्लो मोशन में बहता है, रक्त का दबाव धमनियों पर बिल्कुल पड़ता ही नहीं है, तो उसको कहते हैं लो ब्लड प्रेशर। इसको नापने के लिए, इसका पता करने के लिए जो यंत्र होता है डॉक्टर्स के पास में, उसको स्फिग्मोमैनोमीटर कहा जाता है। स्फिग्मोमैनोमीटर की सहायता से रुधिर दाब पता कर सकते हैं। एक सामान्य व्यक्ति का रुधिर दाब 180 बटे अस्सी एम एम एच जी होना चाहिए।
इसी तरह से अब बात करेंगे रुधिर वाहिनियों की। पहले भी हम आपको बता चुके हैं रुधिर वाहिनियाँ क्या हैं, फिर से हम आपको बता दे रहे हैं। मनुष्य में रक्त परिसंचरण बंद प्रकार का होता है। बंद प्रकार क्यों कहते हैं? क्योंकि जो रुधिर होता है वो रक्त वाहिनियों के भीतर भीतर बहता है, बंद पाइपलाइन में बहता है, इसीलिए उसको बंद प्रकार का रक्त परिसंचरण तंत्र कहा जाता है। मनुष्य के शरीर में रक्त वाहिनियों का जाल फैला रहता है। इन रुधिर वाहिनियों की भित्ति तीन स्तरों की बनी होती है। याद रखिएगा, बाहरी स्तर को ट्यूनिका एक्सटर्ना कहा जाता है, मध्य स्तर को ट्यूनिका मीडिया कहा जाता है और सबसे भीतरी स्तर को ट्यूनिका इंटरना कहा जाता है। अपने स्वभाव के आधार पर रुधिर वाहिनियाँ तीन प्रकार की होती हैं। पहली धमनियाँ होती हैं, ये वह वाहिनी है जो हृदय से रक्त को शरीर के अंगों की तरफ ले जाती हैं। इनमें ऑक्सीजन युक्त रक्त बहता है। इनमें वाल्व नहीं पाए जाते हैं, ये सबसे महत्वपूर्ण बात है। धमनियों में वाल्व नहीं पाए जाते हैं। धमनियों की जो सबसे छोटी शाखा होती है उसको धमनिका कहा जाता है, आर्टेरियोल या फिर धमनिका। और दूसरी रक्तनलिका होती है सिराएं। ये अंगों से रुधिर को वापस हृदय की तरफ लाती हैं। सिराओं की भित्ति महीन होती है और पिचकने वाली होती है। सिराओं में अशुद्ध रक्त बहता है जिसमें ऑक्सीजन की कमी होती है, कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होता है और बहुत कम दबाव के साथ बहता है। सिराओं की भित्ति में पेशी स्तर बहुत पतला होता है। इनकी गुहा काफ़ी चौड़ी होती है तथा इनमें थोड़ी थोड़ी दूर पर कपाट लगे होते हैं। धमनियों में कपाट नहीं होते हैं, लेकिन सिराओं में कपाट लगे होते हैं। तीसरे प्रकार की रक्तवाहिनियाँ वे होती हैं जिनको हम केशिकाएं कहते हैं। केशिकाएं क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये बहुत पतली होती हैं, बाल सदृश महीन नलिकाएं होती हैं, इसीलिए इनको केशिकाएं कहा जाता है। ये बहुत महीन शाखाओं का जाल बनाती हैं। धमनी और सिरा में अंतर पूछ लिया जाए तो आप लिख सकते हैं, रुधिर को हृदय से अंगों की ओर ले जाने वाली नलिकाओं को धमनी कहते हैं और रुधिर को शरीर के अंगों से हृदय की ओर लाने वाली नलिकाओं को सिराएँ कहते हैं। धमनी विभाजित होकर छोटी शाखाएँ मतलब धमनिकाएँ बना लेती हैं, जबकि सिराओं का निर्माण छोटी छोटी सिराओं के मिलने से होता है। मतलब धमनियाँ मोटे से पतले में शाखित होती हैं, लेकिन सिराओं का निर्माण पतले से मोटे की तरफ़ होता है। पतली पतली सिराएँ मिलकर के मोटी सिरा बनाती हैं। धमनियों में शुद्ध रुधिर बहता है और सिराओं में अशुद्ध रुधिर बहता है, लेकिन दो जगह कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन नहीं, क्लियरिफिकेशन है, बट वहाँ उल्टा होता है। जैसे एक पल्मोनरी धमनी है, इसमें अशुद्ध रुधिर बहता है। सारी धमनियों में शुद्ध रुधिर बहेगा, लेकिन पल्मोनरी धमनी में अशुद्ध रुधिर बहता है। इसी तरह से सारी सिराओं में अशुद्ध रक्त बहता है, लेकिन पल्मोनरी सिरा में शुद्ध रक्त बहता है, क्योंकि ये फेफड़े और हृदय से संबंधित हैं दोनों। और इसी क्रम में धमनियों में रुधिर अधिक दबाव के साथ बहता है, जबकि सिराओं में रुधिर कम दबाव के साथ बहता है। धमनियों में रुधिर झटके के साथ बहता है, सिराओं में कोई झटका नहीं, सामान्य गति से बहता रहता है। धमनियों की जो दीवारें होती हैं, जो भित्तियाँ होती हैं, वो मोटी और लचीली होती हैं, इनमें पेशी स्तर मोटा होता है, जबकि सिराओं की भित्तियाँ पतली होती हैं, इनमें पेशी स्तर पतला होता है। धमनियों में मोटे पेशी स्तर के कारण इनकी गुहा संकरी होती है, जबकि सिराओं में पतले पेशी स्तर के कारण इनकी गुहा चौड़ी होती है। और महत्वपूर्ण बात है, धमनियों में कपाट नहीं पाए जाते हैं। कपाट मतलब वाल्व, और सिराओं में थोड़ी थोड़ी दूर पर कपाट पाए जाते हैं। यदि आपसे पूछा जाए रक्त परिसंचरण के प्रमाण उपस्थित कीजिए, प्रमाण बताइए, तो आप क्या लिखेंगे? ध्यान से समझिए। सत्रहवीं शताब्दी में यूरोप के वैज्ञानिक सर विलियम हार्वे ने प्राणियों में रक्त परिसंचरण की खोज की थी। उन्होंने बताया था कि रक्त पूरे शरीर में घूमता है। उन्होंने इस बात को प्रमाणित भी किया था। कैसे प्रमाणित किया था? उन्होंने बताया कि धमनी के कट जाने पर इससे रक्त रुक रुक कर झटके के साथ निकलता है। इसका मतलब धमनियों में रक्त हृदय धड़कन के हिसाब से पंप होता है। दूसरी बात, सिराओं तथा हृदय में कपाट पाए जाते हैं। ये रक्त को एक ही दिशा में प्रवाहित होने देते हैं। इससे स्पष्ट होता है कि रक्त परिसंचरण एक निश्चित दिशा में ही होता है। तीसरी बात, धमनी के कट जाने से रक्त तेजी से निकलता है। उस धमनी के समीप वाले दबाव बिंदु पर बंध बाँध देने से रक्त का प्रवाह रुक जाता है। और इसी तरह से इंजेक्शन द्वारा औषधि को सिरा में प्रवेश कर दिया जाए तो वो पूरे शरीर में फैल जाती है। यह रक्त परिसंचरण की उपयोगिता को सिद्ध करता है। आप देखते हैं कि बहुत से डॉक्टर लोग नसों में इंजेक्शन लगाते हैं, जिससे नसों से जो रक्त है वो सीधे हृदय में आएगा जल्दी से, और फिर से वो फेफड़ों में जाएगा, फेफड़ों से जल्दी से धमनियों में जाएगा और पूरे शरीर में फैल जाता है। नसें जो सिराएँ होती हैं वो थोड़ा सा ऊपर की तरफ पाई जाती हैं शरीर में, बाहर की तरफ, और धमनियाँ जो होती हैं वो हड्डियों से बिल्कुल चिपकी हुई या हड्डियों के भीतर भीतर आगे बढ़ती हैं। अगली बात है, किसी सिरा पर बंध बांधने से उसका वो भाग जो हृदय से दूर होता है वो फूल जाता है, जबकि धमनियों में ऐसा नहीं होता है। यदि मेढक के पैर जाल या मछली के पंख, यदि मेढक के पाद जाल या मछली के पंख को सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखें तो उसमें रक्त का प्रवाह एक ही दिशा में होता हुआ दिखाई पड़ता है। इस तरह से ये अध्याय आपका यहाँ पर संपन्न हो जाता है। यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं, अध्याय को वीडियो के माध्यम से पढ़िएगा, उसके बाद इन प्रश्नों का उत्तर लिखने का प्रयास करिए। मानव हृदय का नामांकित चित्र बनाइए, उसकी क्रियाविधि लिखिए, रुधिर वाहिनियाँ क्या हैं, कितने प्रकार की होती हैं उनका वर्णन कीजिए, अंतर भी लिखिए, हृदय की रचना एवं कार्य समझाइए, कुछ टिप्पणी दी गई हैं, हृदय की बाह्य संरचना, दोहरा रक्त परिसंचरण का महत्व, हृदय स्पंदन, हृदय की ध्वनियाँ, नब्ज या नाड़ी। इसी के साथ में लघुत्तरीय प्रश्न भी दिए गए हैं। इन लघुत्तरीय प्रश्नों को लिखने का प्रयास करिए। ये सभी प्रश्न कॉपी में एक जगह नोट कर लीजिए, पहले वीडियो को रोक दीजिए और रोक करके इन सभी प्रश्नों को कॉपी में नोट कर लीजिए, फिर इनका उत्तर लिखते रहिए। अति लघु उत्तरीय प्रश्न भी दिए गए हैं, ये अति लघु उत्तरीय प्रश्न हैं। यहाँ पर वीडियो को पॉज कर दीजिए और इन प्रश्न उत्तरों को नोट करिए। इसके बाद और आगे बढ़ाइए, यहाँ से ये प्रश्न उत्तर नोट करिए। वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो को आपने देखा है, समझा है, इसको लाइक कर दीजिए। आपको कुछ कहना है, लिखना है, बताना है, पूछना है तो वो कमेंट में जा कर के लिखिए। सोचिए नहीं, सोचा विचार नहीं करने की ज़रूरत नहीं है। आप, आपके दिमाग में कोई विचार आ रहा है, कोई सजेशन है, कोई क्वेरी है, उसको तुरंत कमेंट में लिखिए और वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को, जिससे आपको आगे जो भी टॉपिक आपके अपलोड किए जाएंगे वो भी आपको पढ़ने को मिल जाएंगे और आपकी पढ़ाई कंटिन्यू चलती रहेगी। ठीक है, ध्यान से पढ़िए, नोट्स बनाते रहिए, परीक्षा की अच्छी तैयारी करिए। Okay, thank you.